हेलो मेंडे स्टूडेंट्स हाव आर यूँ आयम जीतंदर पत्रव वेलकम स्यू अल ऑन माई यूटूब चैनल जीतु फिजीक्स और आज इस क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं सब्सक्राइब करेंगे और एक नया लेंट्स हम बनाने जा रहे हैं तो कैसे बनेगा उसका फुकाल लेंट्स क्या होगा इन दोनों का फुकाल लेंट्स क्या था कैसा एमस फर्मेश फर्मिस्टन होगा तो यह सब डिस्कसन करेंगे चलो नेखते हैं तो हम दो धो थो कॉल्येंट्स लिए हैं जो की एक स के कॉंबशने ऋर वाई कणनुरंत है एक स concert का फॉकालंद्स होता है एक साथीरों है और wonाल है तो हम एक हमारा आपजेक्ट है तो और अगर माना जाए की वाइल लेंस प्रेजंट नहीं है तो अगर ट्रावल करके जा रहा है तो टक और लेंस का प्रपटी क्या होता चैंonds इन्मीर स्कंटाने के लिए हमारा कोई ज़र्रत नहीं पड़ा है यह ल लिमीट किया है तो इसको बोलते हैं हम रियल वाला इमेज तो अगर यू अबजेक्ट डिस्टांस है तो भीडेस पहला लेंस का पहला लेंस का इमेज डिस्टांस है तो आएए उतना तक हम डिसकर्शन करते हैं तो लेंस फर्मुला यूज करेंगे तो फास्ट लेंस के लिए लेंस फर्मूला क्या होगा क्या होगा 1yf1 क्योंकि फर्मूला होता है 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u yes or no okay तो 1 by f1 हो गया क्योंकि convex lens का focal length always positive लेते हैं हम तो 1 by f1 is equal to 1 by v 1 by v kya है 1 by v dash 1 by v dash minus 1 by u 1 by u अगर हम sign लेते हैं है तो क्या लेंगे minus u क्योंकि पोल के negative तरफ तो इसका क्या लिखेंगे one by f1 is equal to one by v-s plus one by u Yes or no तो इसको हम box बना देंगे और equation 1 में डाल देंगे क्लियर हम माने थे कि second lens present नहीं है बुलके अभी क्या करेंगे second में अगर प्रेजेंट होगा तो यह तो चस्य करेगा और ठोड़े जादा के नपर सकूर पर अबरगा टो से करेंगे लेकिन यह वाला मैं जैए क्वेल्फ नहीं होगा यह वाला मिया होगा भर्च्वाल अब्जेक्ट होगा थो यह हो जाए यहां पे जाके meet करेगा और real image formation करेगा लेकिन अगर second lens present रहता है तो यह बाला reapplied और थोड़ा जादा converge करेगा तो यह बन जाएगा उसके लिए virtual object और यह बन जाएगा उसके लिए image real image बनेगा क्योंकि हमारा कोई जरुषत नहीं पड़ा है तो यह बन जाएगा यह बन जाएगा virtual object तो आईए फिर second lens के लिए हम लिखते हैं second lens के लिए फिर लिखेंगे lens वाला परमुला डाल के क्या होगा बोलो one by f2 one by f2 is equal to क्या लिखेंगे one by v one by v one by v minus one by one by v dash दोनों तो पूल के right hand side पर है तो positive sign यूज होगा तो यह हो जाएगा equation number two okay तो आईए equation one और equation two को हम क्या करेंगे अभी add करेंगे तो adding दीख रहे ना सबको adding equation one and two we get what we get आज संडे को सुपर संडे करते हैं तो one by f1 plus one by f2 is equal to यहां पर क्या है one by v one b dash plus one by u plus one by v minus one by v dash तो one by b dash minus one by v dash cancel out हो जाएगा तो यहां पर बचेगा क्या बचेगा one by f1 plus one by f2 is equal to one by u plus one by v yes or no यह बन जाएगा आपके लिए equation number three बन जाएगा okay equation number three बन जाएगा तो अभी हम क्या करेंगे अगर अगर combine होने के बाद अगर दो lens को हम combine कर लिए उसके बाद उन लोगों का focal length होता है suppose f e focal length होता है effective focal length क्या बोलते हैं उसको effective वाला focal length effective focal length a effective focal length effective focal length yes or no okay तो effective focal length के लिए यह हो जाएगा image object distance और यह simple about finally measures होता है यह बहरा हो जाएगा उसके लिए image बाला distance तो यह हो जाएगा object distance यह भी ओज्जेग ऐग कै लिए image बाला distance तो तो इसके लिए लेंस्फ फर्माट डलते हैं, तो 1 by f is equal to kya हो जाएगा, 1 by v, 1 by v, minus 1 by u, तो u के लिए क्या लखेंगे, minus u लखेंगे, क्योंकि पोल के इस तरफ है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, 1 by f is equal to, यह हो जाएगा one way fee one way fee is equal to one way u plus one way b होगा कि नहीं दखो minus minus plus हो जाएगा यह equation number 4 हो गया तो आईए नज़र डालते है equation number 3 और equation number 4 में क्या कमा है नहीं right hand side दोनों के side same है तो हम क्या करेंगे left hand side को same लिख सकते हैं तो आईए हमारे साथ जोड़ जाएए तो effective focal मिल गया तो यह इसको मैं मिटार देता हूं मिटारने के बाद हम क्या करेंगे तो from equating equating equation number 3 equation 3 and equation 4 we get we get क्या पासकते हैं देखाऊ right hand side दोनों के same है तो one way fee that is a focal sorry that is effective focal and one way fee is equal to how much one by F1 plus one by F2 इसको याद रखो और इसको याद रखने से क्या हो जाएगा एक आसान सा problem हम solve कर सकते हैं F1 दिया रहेगा F2 दिया रहेगा हमको effective focal length निकालना है तो आईए मेरे दोस्तों याद करते हैं convex lens के लिए focal length हम इससा positive होता है लेकिन concave lens होगा तो focal length हम लेंगे ये बात थोड़ा सा ध्यान देना होगा convex lens बुला गया होगा तो आग बंद करके positive लेंगे concave lens बुला गया होगा तो आग बंद के आग बंद करके उसको focal length को क्या लेंगे negative लेंगे ओके तो ठीक है अभी हम discussion करेंगे power of lens इसको और थोड़ा डिवाइब कर देता है इसको मिटा देता हूं लोट कर लिए बहुत अच्छा नोट कर लिए बहुत अच्छा प्राक्टिस कर रहे हो ना डेली डेली अगर डेली प्राक्टिस नहीं करोगे तो बच्चों याद नहीं रहेगा तो अभी हम क्या करेंगे इसको धर्शार्प कर देंगे और लिखने से औफ हो जा रहा है और यह क्या जाएगा एफ एफटू यह क्या हो जाएगा एफ प्लस फ्टू हो जागा तो Effective Ball of Focal Length is equal to F1 F2 by F1 plus F2, ओके, तियर, अभी हम discussion करेंगे, Power of a Lens, Power of a Lens, मेरे डिमार्च में है, Lens में कर फर्मुला उसके बाद पक्का, नेक्ट बीजा में Lens में कर फर्मुला पक्का, ओके, इंतिजार का फल मिठा होता है, ओके, तो Power of Lens में क्या होता है, Lens का Power क्या होता है, अरे भई, हम लोग तो जाने हैं, हम लोग को पता है कि Convex Lens अगर होगा, तो उसका Power है, वो Converge करेगा, कितना Converge कर पाता है, ओके, अगर Concave Lens होगा, कतना इबिलीटी तू अबिलीटि टू और पर बोलते हैं तो उसको में के बारे में बोल रहे हैं तो मालूम पड़ जा रहा है कि हम कंकेव लेंज के बारे में बोल रहे हैं तो आईए अभी बात करते हैं पावार अफ लेंज क्या होता है इस एविलीटी एविलीटी ओफ लेंज एविलीटी ओफ लेंज टू कंवर्ज to converge in case of in case of convex lens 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 and diverge and diverge diverge in case of yes yes in case of concave lens very very important short note very very important short question problem में भी आते हैं very very important okay and diverge in case of concave lens in case of concave lens of path of ray of light path of ray of light है ओके तो माना जाता है कि power of lens power of lens power of lens inversely proportional होता है inversely ability to converge or diverge इसे लिखते हैं ability to ability to converge और diverge लिखते हैं डाइबर्ज ओफे लेंस जो की power of lens इन्वर्सली प्रपर्पर्शनाल टू फोकाल लेंस इन्वर्सली प्रपर्पर्शनाल टू तो क्या लिख सकते हैं power e, और उसका unit होता है diop today diop вы – possibility dial Internet, power of lens का unit होता है diopter power of lens का unit होता है diopter इसे इटिए इक्वाल ढूम लेख सकते हैं 1 by F मीटर 1 by F मीटर और हम क्या लिख सकते हैं वामन बांफु भांऔर में सेंटिमट्र लेखेंगे तो हमको मिल जाएगा औरन बाव लेंट पोसिटीव होता है यह वालाप बाव लींस of a convex lens is positive अगर concave lens होगा तो यह वाला नेगेटिव आएगा तो यह वाला भी नेगेटिव आएगा तो power of lens of a convex lens is negative कहलाएगा अभी यह मैं पाइंट को लेख देता हूं डिफ्रेंस है लेग लिए ओके कोई बात नहीं बहुत बढ़िया उसके बाद हम छड़ा दो प्रोग्लेम करेंगे तो ठीक है तो पावर अफ लेंस वान वाइफ मीटर और हम बढ़ सकते हैं 100 वाइफ सेंटिमिटर लेख सकते हैं जो की यूनिट क्या है यूनिट है डायप्टर केपिटल डी लिखता है केपिटल डी लिखता है तो कन्वेक्स लेंस के लिए कन्वेक्स लेंस के लिए पावर अफ लेंस क्या होगा पोजिटिव होगा कंकेव लेंस के लिए आरे भाई फोकल लेंस जो होगा वही होगा फोकल लेंस का साइन जो है पावर अफ लेंस का वह सैंसों तो पावर में क्या होगा फावर अब और फेक्टीव लेंस्ट इन पावर फेक्टिव लेंस्ट को क्लेंगे एल हुए इतनल सुदेन्स तो यह बाव्ण पॉर्ब्लेम है बेस्ट ऑन सhãफ फोकल लेंट्र यह से करेंगे में तो यह ben बतला था कि कंकेव लेंस का फोकल लेंट्रैंख रहुता था है को היımज इकल के लिए उस इकल प्रमाइनस खेवनज का आ गए तो फित्सकर लेंकिल अगा है तो यह दिसन् Land पहलेंगे कर दो फ्रॉम्ला डालते हैं, 1 भाइ फिज इक थे वान वे फन प्लास वान भाइब टू ओके तो क्या होगा आफ फान वान वे फ्रन फन फान तो क्या बोला है अगर 15 cm डिस्टांस में अगर अबजेक्ट है तो इसका किया इसका फोकल लंद कितना है इसका फोकल लंद है अब यह में निकाले हैं तो पॉजिटिव लेखेंगे कि अब तो पुछा गया है तो कहां पर इमेज कहां पर इमेज फर मेंसं होगा तो यह अगर आ जाएगा तो तो यहां पर कर देता हूं तो वान भाइब ही इस इकॉल टू कितना जाएगा लसे बना देते हैं तो फाइब टू थ्री पाइब टू जा थर्टी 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 जाएगा यहां पर दिवैड हो जाएगा यह बहुत आसां सब्सक्राइब है तो हम नोगेर यहां दीए तो सब्सक्राइब कर दो आधा ने टाल दिए उसके बाद िफिक्टीव फ्लाइंद और और combination of lens को ले कि हम क्या की image distance निकाले तो ठीक है अभी हम एक power of lens का problem करते हैं तो अभी हम discussion करेंगे power of lens का दो problem जो की छोटा-छोटा problem ऐसा आ सकता है इतना आसान सा problem आता है मैं सक दिया गया है कि f1 is equal to plus 5 cm थो तो एप फ्लाईप लैंस निकालो तो इस इत्वाईप लेmbolic sign दे दिया है तो कौन सक को दंस से convey on the list का positive photo होता है तो पाव प्लेंस का formula है वहान आइफ मीटर लिख सकते हैं और हम लिख सकते हैं तो हमको सेंटीमेटर में दिया गया है तो हम यूज करेंगे तो यह हो जाएगा ट्वेंटी डियाप्टर है और दूसरा फिर लिखते हैं वान वाइफ मीटर दिया गया है और दिया गया है तो किसमें यूज करेंगे हम किसमें यूज करेंगे मिटर में दिया गया है तो मिटर में यूज करेंगे यहां पर हम डाइरेक्ट लिखेंगे लिखेंगे माइनस वान बाइटेन मीटर तो यह हो जाएगा आप लोगों का माइनस जीरो पॉइंट वान क्योंकि माइनस सैंट कंटीनू रहेगा क्योंकि नेगेटिव है तो यह कौन किस लेंज का वेलू है यह यह पावर लेंज यूनिट होता है यह भी होता है यूनिट तो इतना असान सब प्रोब्लम आता है मेरे दोस्तों तो डिफेंट डिफेंट भेलू लेके तुम लोग भी ट्राय कर सकते हो तो आज का सेशन में उतना ही हम डिसकर्शन करेंगे तो आप लोगों का काम है कि अच् की सब्सक्राइब और कमेन भी बनता है होके आपका जेतु फिजिक्स कि मैं है कि कि अधा यह कि यह उपना कि यह थे यह थे नहीं अद्रेंग कि यह थे निए